पूर्णिये के बाइसी अंतरगर श्रीपूर मर्ला टोली के मंझोग गाउं इस्थित विभेन वाडो में बिहार सरकार का जल नल पूरी तरह फेल साबित हो रहा है कहीं जल मिनार का टंकी फटकर चूर हो चुका है तो कहीं नल में कीचर वाला पानी नल से निकल रहा है श्रीपूर मर्ला टोली पंचायत भर में जल नल खराब पड़ा है कहीं तूटी भी नहीं लगा है कई जगहों पर पानी टंकी फटकर चकना चूर होने से ग्रामिनों की घर शुद्ध पे जल नहीं पहुँच पाता है शादेपूर गुता पंचायत के वाट संख्या एक में जल नल का कारे आधा अधूरा देखा जा सकता है आरोफे की कमोबेश सभी पंचायतों में समवेदक अपना पॉकेट भरने में लगे हैं मुकमंत्री सातनिश्य योजना जमीन पर कहीं नहीं दिख रही ग्रामिनों का आरोफे की वर्तबान मुख्या इस पंचायत के ग्राम मन जहुप में जल नल के तहत खाली जमीन रखते हुए भी जल मिनार नहीं लगा सके भले बिहार सरकार जल नल का कारे समवेदक को दे रखा है लेकिन बिहार सरकार का आदेश भी है कि पंचायत मुख्या या वाडसद से अपने अपने पंचायत के अंदर समवेदकों को सहियोग कर जल मिनार सुचारू रूप से किया जाए तो इसके लिए शिकायत लिखिए आप लोग मुख्या जी से आया ही नहीं है घर पर तब नहीं है कौन सा गाउं है यह गांगर घोस गांगर कितना है दो अब किया समस्या है पाणी का समस्या है आज लगबग बाड़े चौदे दिन हो गया टेंकी फटने का कीतना फटा है कितना फटा है मतलब पूरा फट गया है तो पूरा फट गया है सब्सक्राइब का दर्वाजे में कुंसा वाड जो नुम्मर के यहां जलनल के तहाद बिहार सरकार का कनेक्शन मिला है नहीं मिला है फिर अब लोग कैसे पानी पीते हैं इस इस टीवल में तो यहां पर पानी निकाशी का रास्ता नहीं है यहां के जो सदस हैं यह मुख्या थे हैं जो अभी नाला वला का नहीं किया इदर अफेशल को नाला वाला भी काम नेगा थे वहाम पानी इसी टीवल का प्लग भीते हैं सब्सक्राइब क्या नम हूं आपका कौन सा गाउं है यह बहस बश्याव कि देखिए मेरे हिसाब से यह जलनल का योजना 50% कामियाब है बोलिए तो नहीं भी है है भी इसलिए कि हम तो पूरा पंचैत का बात नहीं का पाएंगे लेकिन 2-4-5-6 वार्ड का बात कह पाएंगे कि तो अभी आपका दो नंबर वाड में जो टेंकी है वो टेंकी फट गिया आज 10 दिन से दस बारे दिन से कोई कनेक्शन कोई पानी नहीं जागा तो आप जाकर के देख भी सकते हैं तीन नंबर वाड में आरदस पड़िवार में तो कनेक्शन ही नहीं हुआ हम गये तो बोला यह है कि यह बेहार सरकार बताएगा किस पर जिम्मेदारी दिया है ठीकेदार पर दिया है या मुख्या पर दिया है या मिंबर पर दिया है का है नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ पानी भी आता है तो कहीं बैता है कहीं नल फटा हुआ है कहीं और कुछ है सक्सिज नहीं है पानी आदमी पी रहा है जिससे बीमारी फैल रहा है